धूमधाम से शादी करवाया गया था, पूरे 80 लाख रुपया खर्चा किया गया। उसके बाद भी पहले बेटी की हत्या और अब बाप की हत्या, और ना जाने भविष्य में अब किसकी किसकी हत्या होगी। उस समय भी सरकार चुप थी, आज भी सरकार चुप है, और पुलिस उस भी तमाशा देख रही थी और अब भी तमाशा देख रही है। आपके पिता का पूरा नाम क्या हुआ?
मेरे पिता का नाम रंजन सिंह हुआ और वह सुबह मॉर्निंग वॉक में निकलते थे और कल भी वैसे ही सुबह में साढ़े पाँच बजे के दौरान वो मॉर्निंग वॉक पे निकले और छः बज के ग्यारह मिनट पर मेरे को कॉल आता है कि आओ मुझे प्रोफेसर उसका भाई पवन सिंह और चार अज्ञात मिल के हमको घेरे हुए हैं नहर पे।
हम्म।
अब उस समय मैं बाइक से लेके छटपट मैं वहाँ पे पहुँचा, लेकिन वहाँ पे हमको घटनास्थल पे कोई चारों तरफ मैं घूम लिया, खोज लिया, कहीं कोई हमको नहीं मिला।
हम्म।
उसी दौरान हमको रूपसपुर गश्ती टीम से कॉल आती है कि आपके पिताजी विजयनगर में हैं, लेन नंबर सिक्स में।
हम्म।
मैं वहाँ पे जाता हूँ तो उनके सिर में गोली लगा हुआ है यहाँ पे और मूर्छित पड़े हुए हैं ज़मीन पे। उसके बाद हम लोग पोस्टमार्टम के लिए गए, जो भी मतलब कि होता है हम लोग किए। उसके बाद अभी तक आप आरोपी भी अभी तक पकड़ाया नहीं है। पिछले बार भी उस पर केस लगा हुआ है, तीन सौ चार बी का केस है।
हम्म।
आठ महीना पहले हम लोग गुड़गांव में केस हुआ है। उस
क्या केस हुआ था? वो, वो कहानी क्या है आपकी?
वो डॉरी एक्ट के तहत मतलब कि जैसे दो दो हज़ार उन्नीस में हम लोग ने शादी किया था, फरवरी दो हज़ार उन्नीस में अपनी बहन का शादी किया था, बड़ी बहन का निशा कुमारी शादी किया था।
बड़ी बहन, उनका नाम क्या था? अच्छा,
उसके बाद शादी के बाद वो लोग टॉर्चर करते थे पैसा के लिए, ये वो दहेज बहुत तरह का, और हम लोग जो है चुपचाप रह गए समाज के नाते कि समाज में अपना ही है ना, इज्जत जाएगा, ये है वो है करके हम लोग कुछ कुछ देते लेते रहे कि चल भाई घर का ही आदमी है, सब चीज़ सही हो जाएगा कुछ दिन के बाद।
शादी कहाँ पे करवाए थे आप?
शादी विजयनगर में ही हुआ था।
लड़का क्या काम करता था?
लड़का उस समय बोले कि इंजीनियर है, सिविल इंजीनियर है, झूठ बोल के शादी करा दिया गया।
हम्म। अच्छा।
बाद में पता चला कि वो कुछ भी नहीं करता है, बाप का अपना मतलब कि जो रुतबा और रुबाब का जो है ना, बस प्रदर्शन कर रहा है।
हम्म। आप, आपके पिता ने अपनी बेटी की शादी के लिए कितना दहेज दिया था?
मिनिमम करीब करीब अस्सी लाख रुपया सब खर्चा हो गया था पूरे शादी में।
आप शादी में?
हाँ, उसके बाद भी उन लोग पाँच लाख दस लाख का मतलब जो कहते हैं ना, हर चार महीना पाँच महीना पे मतलब कि परेशान करते ही रहते थे।
हम्म। हम्म।
उसके बाद मतलब कि कुछ दिन कुछ दिन के डेढ़ दो साल के लिए यहाँ पे भी उसको छोड़ के मतलब कि लोग रखे, यहीं पे हाँ घर पे ही रहती थी।
यहीं पर रहते थे, घर पे रहते थे। हम्म।
और घटना होने के ठीक एक महीना पहले मतलब कि उसका बाप कॉल करके बोलता है कि मेरा बेटा का नौकरी लग गया है, कि वो हरियाणा में गुड़गांव में रहेगा, कि तुमको भी साथ में रखेगा, तुम भी वहाँ पे जाओ।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
और ये लड़की जब वहाँ पे गई तो इसको वहाँ पे पीजी में लड़का लेने नहीं आया, ये लड़की वहाँ पे जाके पीजी में रही, उसके माँ बाप को भी इन्फॉर्म की कि हमको लेने नहीं आया, हम पीजी में हैं, ये हैं वो है। उसके बाद भी उन लोग का कोई प्रतिक्रिया एक महीने तक कुछ भी नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ।
कुछ नहीं हुआ। अच्छा ये बताइए आप हमें।
उसके बाद उसके बाद जब मेरे पापा को ये बात पता चला कि मेरी बेटी के साथ ऐसा ऐसा हो रहा है, मेरे पापा ने फ़ोन करके अभयानंद सुमन को बोला कि बताइए भैया, भैया ही हमेशा बोलते थे, बहन के ससुर हुए, हाँ, बोले कि ऐसा ऐसा ठीक नहीं है, लड़का ठीक एक दिन पहले कॉल करके बोलता है मेरा जॉब लग गया, हम फ्लैट भी ले लिए हैं, तुम आ जाओ गुड़गांव।
हम्म। हम्म। वो ससुर हुए बहन के। हम्म। हम्म। गुड़गांव।
और वो लड़की शाम में गई है और सुबह में उसका उस फ्लैट से डेड बॉडी बरामद किया गया है कि लड़की सुसाइड कर ली है।
कब घटना घटी थी ये?
ये घटना अभी आपका 11 सितंबर 2022 का है।
और आज 2023 है, 23 में हम लोग जी रहे हैं। देख लीजिए दूरियां क्या गैप है। पहले बेटी को उजारा और अब पिता को उजाड़ दिया गया।
पिता का उजाड़ने का मेन कारण यही है ना सर, क्योंकि उस केस में मेन इन्फॉर्मेंट यही है, गवाह पूरा यही है।
अच्छा, गवाह। हम्म।
केस वहाँ पे लड़का साथ में रहता था, उसके बाद भी वो लोग एफआईआर कुछ भी नहीं किया, यहाँ तक कि इन्फॉर्म भी नहीं किया।
हम्म। हम्म।
मेरा छोटा भाई वहाँ पे रहता था, फ़ोन नहीं उठाई तो गया उसके फ्लैट पे, तब जाके हम लोग को ये चीज़ पता चला।
हम्म।
और हम ही लोग इन्फॉर्मेंट हैं, वहाँ की पुलिस को इन्फॉर्म करके एफआईआर हम ही लोग लॉन्च किए हैं। और जो गवाह थे जिसके लिए मतलब कि वो कंप्रोमाइज़ करना चाह रहा था, और ये कंप्रोमाइज़ करना नहीं चाह रहे थे, प्रेशर, सामाजिक प्रेशर सब चीज़ करके उसके बाद ये बात नहीं माने तो इनको ज़बरदस्ती ले जाके मार दिया गया।
हम्म। और आरोपी छुट्टे सांड की तरह घूम रहा है और पटना पुलिस कुछ नहीं कर रही है। एफआईआर दर्ज हुआ है आपका?
नहीं सर, अभी तक तो एफआईआर लॉन्च नहीं हुआ है। सिर्फ जो बोलते हैं ना क्या, हाँ, फर बयान, फर बयान जो इसको बोलते हैं ना, हाँ बस, हाँ।
आवेदन दर्ज हुआ आपका? सना लिखा गया सिर्फ आपका। हाँ, सना उसे कहा जाता है, वही लिखा गया है। लेकिन आगे का जो प्रोसीजर जो होना चाहिए, जो प्रोसेस होना चाहिए, वो अभी तक बढ़ा नहीं है।
हाँ कुछ सर, क्यों सर, उसकी वाइफ जो है गवर्नमेंट जॉब में है, रेलवे में काम कर रही है, पकड़ना इतना डिफिकल्ट थोड़ी ना है।
हम्म।
खुद जो है रजिस्ट्रार है पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी का।
हम्म। हम्म। हम्म।
सर दोनों गवर्नमेंट जॉब में है, आराम से इजीली गवर्नमेंट चाहेगी तो पकड़ सकती है।
हम्म।
आठ महीने, देखिए हम बताते हैं, आठ महीना पहले मतलब कि मेरी बहन को मारा, आठ महीने बाद मेरे पिता को मारा जो कि इन्फॉर्मेंट थे। इस केस में मैं इन्फॉर्मेंट हूँ, इसलिए मेरे ऊपर भी हंड्रेड एंड टेन परसेंट, क्योंकि पूरा का पूरा क्रिमिनल बैकग्राउंड से वो आदमी डिपेंड करता है सर।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो आदमी पॉइंट जीरो ब्लैंक रेंज पर रख के कनपट्टी पर गोली दाग सकता है तो उसका करेज मान लीजिए को कुछ भी कर सकता है।
हम्म।
दिन दहाड़े अपने घर के सामने कितना उसका मनोबल बढ़ा हुआ है, सोच लीजिए आप।
हम्म। बड़ी बात यह, पूरे 80 लाख रुपया खर्चा किया गया, उसके बाद भी पहले बेटी की हत्या और अब बाप की हत्या, और ना जाने भविष्य में अब किसकी किसकी हत्या होगी। उस समय भी सरकार चुप थी, आज भी सरकार चुप है, और पुलिस उस भी तमाशा देख रही थी और अब भी तमाशा देख रही है। अगर इनके अनुसार जो इन्होंने केस दर्ज करवाया था, एफआईआर दर्ज करवाया था, जो भी आरोपी था उसको जेल में ठूस दिया गया होता, तो आज छठ सीमेंट कारोबारी की हत्या नहीं होती। और आज मैं रूपसपुर के ये जो आदर्श नगर कॉलोनी में खड़ा होकर रिपोर्ट नहीं दिखा रहा होता, क्योंकि इस परिवार के साथ बहुत सी नाइंसाफी हुआ है और अब तक सब चुप है, बड़ी बड़ी मीडिया चुप है, गौण है। आखिर कब तक इस घर में मौत का तांडव चलता रहेगा? आखिर कब तक पुलिस इस पर कार्रवाई लेगी?
पुलिस प्रशासन भी सर आश्वासन दे के गई है कि हम आपका सुरक्षा करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, सब चीज़ बोल के गई है।
हम्म।
लेकिन बताइए, मेरे घर पे भी अगर कोई भी मेरे घर के गार्जियन ही नहीं रहे, अगर कोई चार आदमी अगर मेरे घर में घुस जाता है तो अभी हम क्या करेंगे सर?
हम्म। हम्म।
जबकि मेरे घर पे कम से कम तो गार्ड तो रहना चाहिए था ना, एज अ सिक्योरिटी पर,
हम्म, सिक्योरिटी गार्ड, जी जी, हम्म।
एज अ सिक्योरिटी पर, क्योंकि पहले भी इन्फॉर्मेंट को मार दिया गया, दूसरा इन्फॉर्मेंट हम हैं, हमको भी ये कर, क्योंकि वो बड़ा आदमी है, रुतबा वाला, पैसा देगा सब चीज़ कर लेगा। तो बताइए पुलिस प्रशासन भी तो हमको यहाँ पे सपोर्ट नहीं कर रही है ना।
आपकी बहन का उम्र क्या हो रही थी?
बहन का उम्र कितना हो रहा होगा सर? बाईस, बाईस साल।
मात्र 22 साल।
हाँ, चौबीस साल,
कितना उम्र आपकी बहन की उम्र क्या हो रही थी?
चौबीस साल।
कहाँ तक पढ़ाई की थी वो?
वो सर ये मास्टर्स कर ली थी।
मास्टर्स की हुई थी, पढ़ी लिखी लड़की थी।
हम्म, संत कैरन से उसका टेंथ का क्वालिफिकेशन है, ट्वेल्थ लीड सेशन से की है।
हम्म। हम्म।
उसका ग्रेजुएशन आपको हुआ संत जेवियर से, दीघा वाला से, और उसका मास्टर्स हुआ है आपका बीडी इवनिंग कॉलेज है ना, वहाँ से उसका मास्टर्स हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब बताइए वो लड़की इतनी मतलब शिक्षित, पढ़ी लिखी सब चीज़, और लड़की में बहुत टैलेंट भी था।
पढ़ी लिखी। हम्म।
ऐसा नहीं है कि
कितने भाई बहन हैं आप?
हम तो सर फ़िलहाल अभी दो भाई एक बहन है, एक तो गुजर गई।
अच्छा, जो हत्यारा है, जो राक्षस है, उसको सज़ा मिला कि नहीं मिला? जो आपके पत्नी, जो आपकी बहन की जिस तरह जो काम किया।
सर चूँकि देखिए हम लोग यहाँ पे उन लोग का बैकग्राउंड और हम लोग का बैकग्राउंड बहुत वीक पड़ जाता है सर।
हम्म।
तो ये केस सर वो लोग पूरा प्री प्लान के तहत जो कहते हैं ना, यहाँ से दूसरे स्टेट में शिफ्ट करके वो सब कार्रवाई कर दिया कि ये लोग यहाँ से वहाँ जाके केस देखने में कैपेबल नहीं है।
हम्म। लड़का अभी कहाँ है?
सर उसका कोई इन्फॉर्मेशन हम लोग के पास अभी नहीं है, कुछ अता पता नहीं है सर।
कुछ अता पता नहीं है। यानी आपके बहन के हत्यारा घूम रहा है,
अब घूम रहा सर, कुछ पता ही नहीं है, मतलब कि जो कोई अपडेट ही नहीं है सर, कोई अपडेट ही नहीं है।
कोई अपडेट नहीं है उसके। देख लीजिए इनकी कहानी और सोच लीजिए, बेटी का हत्यारा भी घूम रहा है और बाप का हत्यारा भी घूम रहा है, कोई नहीं पकड़ा गया है। ये है बिहार पुलिस, ये है यहाँ की सरकार, और कहते हैं न्याय। इस परिवार को न्याय नहीं मिले तो किसको न्याय मिलेगी? और ये न्याय दर भटक रहे हैं। अगर उस समय न्याय मिल गया होता तो ये आज घर में मातम पसरा नहीं होता। स्थिति देख लीजिए। क्या चाहते हैं आप, क्या गुहार लगाते हैं हमारे माध्यम से जो इस वक्त आपको देख रहा जनता?
सर प्रशासन टीम से तो सर हम अपने फैमिली का पहले रक्षा ही चाहेंगे, सेफ्टी ही चाहेंगे सर, क्योंकि सर छः महीना आठ महीना में एक एक आदमी को, वो भी एक ही कल्प्रिट, एक ही व्यक्ति गिराया जा रहा है, लेकिन उसके बाद भी मतलब कि पहले तो था कि साक्ष्य नहीं है, आज तो थाना के पास साक्ष्य सब चीज़ है, सब चीज़ मौजूद है।
हम्म। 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 सीसीटीवी कैमरा में सब चीज कैद है।
उसके बाद भी अपराधी घूम रहा है सर, कितना चौबीस घंटा से ऊपर हो गया ना सर, अभी भी कोई मतलब कि ये कोई एक्शन है, कोई अपडेट ही नहीं है।
हम्म। कोई एक्शन नहीं है।
जबकि सिक्योरिटी मेरे घर पे होना चाहिए, तो मेरे घर पे सिक्योरिटी न रख के अगला के घर पे सिक्योरिटी दिया जा रहा है। बताइए कहाँ का इंसाफ है।
सोचिए, ये बेटा है, अपने पिता को मुखाग्नि दिए हैं, क्या बीत रहा होगा। इनके दिल की व्यथा मैं प्रस्तुत नहीं कर सकता हूं, लेकिन इतना ही कर सकता हूं कि इन्होंने पहला अपना बहन को खोया और अब अपने पिता को खो दिए। इनको अब डर है कहीं अगली बारी इनकी ना हो जाए।
आई विटनेस हम ही हैं सर, इस केस के आई विटनेस हम ही हैं।
हाँ, और अपने को बचाने के लिए वो दहेज लोभी परिवार इन्हें भी मिटा सकते हैं। प्लीज़ दोस्तों, इस वीडियो को आग की तरह पूरे बिहार में वायरल कीजिए और दिखाइए कि किस तरह से इनके परिवार के साथ बहुत बड़ा नाइंसाफ़ी हुआ है। धन्यवाद आपका।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।